अस्सलाम वालेकुम, Naya Daur में खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ सुमैरा मिर्ज़ा। गुज़िश्ता रोज़ हमने बड़ी डिटेल में बात की, लेकिन इलेक्शन जब तक हो नहीं जाते ये डिस्कशन डिस्कशंस जो है ये चलती रहेंगी कि कौन सी पार्टी कहाँ स्टैंड कर रही है। कल हमने ये डिस्कस किया कि इलेक्शंस की तैयारियाँ किस तरह से जा रही हैं, कौन सी पार्टी कॉन्फिडेंट है, पुरएतमाद है, सुकून से बैठी है और कौन सी पार्टीज़ ऐसी हैं जो कि शिकवे शिकायतें कर रहे हैं। इन सबसे अलग हमने ये भी देखा कि कल प्रेसिडेंट साहब का एक बयान आया, उन्होंने भी इसी तरह की एक बात की कि सबको बराबर मौक़े मिलने चाहिए, तैयारियों के, जलसे जुलूसों के, सबको बराबर लेवल प्लेइंग फील्ड मिलना चाहिए। आज उनका एक इंटरव्यू हम डिस्कस करेंगे जिसमें उन्होंने दोबारा से यही बात की है। क्या रीज़न है, क्यों इस बात को रिपीट किया जा रहा है मुख्तलिफ़ पार्टीज़ की तरफ से और मुख्तलिफ़ लोगों की तरफ से, ये भी हम इस प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। और फिर कुछ आसार ये बता रहे हैं कि साबिक ख़ातून अव्वल बुशरा बीबी साहिबा जो हैं उनको शायद गिरफ़्तार कर लिया जाए, क्योंकि नैब जो है कुछ एविडेंसेस ऐसे हैं जिनको बारीक बीनी से देख रही है, चेक कर रही है, तो हो सकता है उनकी जो हैसियत है वो गवाह से मुलजिम में तब्दील हो जाए। इसी तरह से फिर आ, मुस्लिम लीग नून के कराची में डेरे हैं, किस किस से मुलाकातें हो रही हैं, क्या इम्पैक्ट हो सकता है उसका इलेक्शंस के ऊपर, उस पर भी डिस्कशन करेंगे। ओआईसी और अरब लीग का एक बहुत इंपॉर्टेंट इजलास, गज़ा की सूरत हाल पर एक हंगामी इजलास जो है वो हुआ, तलब किया गया है, उसके क्या इम्पैक्ट्स होंगे या सिर्फ मजम्मत कर देना ही काफ़ी है या इसके कोई रिजल्ट्स भी हमें दिखाई देंगे। फिर सरकारी इदारों में जो करप्शन है वो भी निगरान हुकूमत के सेटअप में, उसको हम कुछ डिस्कस करेंगे। और आईएमएफ की जो एक दायमी तलवार है हमारे सरों पर लटक रही है, वो उसके नीचे जो बढ़ती हुई महंगाई है उसको डिस्कस करेंगे कि और अब कितनी महंगाई बाकी है करना, क्या सख्त मुतालबात हो सकते हैं आईएमएफ के आने वाले दिनों में। और फिर आखिर में दुनिया की जो नंबर वन टीम है, number one in one day international team, वो एक बार फिर से वर्ल्ड कप से बाहर हो गई है। पाकिस्तानी टीम के जो फ्लॉज हैं, जो सिलेक्शन है, जो इश्यूज़ हैं, सब के ऊपर हम आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो पॉलिटिकल हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है या पॉलिटिकल हमारी डिस्कशन है उसके ऊपर बात करेंगे। इस डिस्कशन में हमें ज्वाइन करेंगे इसार राना साहब और ताहिर मलिक साहब। सर आपको बहुत शुक्रिया। मलिक साहब, प्रेसिडेंट साहब फिर वही बात कर रहे हैं, किससे शिकायत कर रहे हैं?
मेरा लिए मुझे तो वो लगता है कि वो उन्होंने जर्नलिस्ट बन गए हैं। वो लगता है जैसे किसी और मुल्क का सहाफ़ी आया पाकिस्तान पे बात कर रहा है। कोई करेक्टर होना चाहिए आपका। You head of state. एक तरफ आप फरमाते हैं कि मेरा लीडर इमरान खान है, इंतहाई पॉलिटिकल स्टेटमेंट है। आप पाकिस्तान आर्मी के भी चीफ हैं, आप पाकिस्तान की अलामत है, आप अपनी ग्रेस रखें।
हम्म
मतलब हर हफ्ते में कभी कभी वो आके लगता है कि जियाला उनमें आ गया पीटीआई का, तो वो अपनी पार्टी की मोहब्बत में गिरफ्तार होते हैं। फिर जब दूसरी तरफ देखते हैं तो थोड़ी सी को आंखें दिखाते हैं तो फिर वहाँ से डर जाते हैं।
हम्म
भाई आपको इमरान खान ने ऑन रिकॉर्ड दस दफ़ा कहा कि आप डेट दें, आप प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान हैं, ये आपका काम है, आप इलेक्शन की डेट दें, आपने डेट भी नहीं दी। तो इसका मतलब है ना इधर की है ना वो उधर की है।
हम्म
मेरी तो अपनी समझ से बाहर है। हाँ, अगर आप वाकई पाकिस्तान की हेड ऑफ स्टेट है तो आपका काम है, आपसे मेरा क्वेश्चन तो आपसे बनता है कि ये रियासत इलेक्शन फेयर क्यों नहीं करवाएगी, ये रियासत सबको इक्वल मौका क्यों नहीं देगी।
हम्म हम्म।
ये तो मैंने आपसे सवाल करना है। अब इसका मैं आपको जवाब दूँ।
जी।
ग्रेस ये है कि अगर वाकई जिस तरह अब हम सबको पता है कि जी हम सब ने एक लफ्ज़ ढूंढ लिया कि जनाब यहाँ पे कोई ताकतवर है, और भाई अगर कोई ताकतवर है तो रिज़ाइन कर दो, कम अज़ कम वो कहते हैं ना अपनी कब्र तो बारी ना ना करो।
हम्म हम्म।
अगर मैं प्रेसिडेंट हूँ तो मेरी ये शान नहीं है कि मैं इस रियासत के इस आइन का मैं एक सरबराह हूँ।
असद उमर साहब रिजाइन तो कर गए।
नहीं, मैं तो सदर की बात कर रहा हूँ ना, वो असद उमर की तो वो तो पॉलिटिकल है।
<laughs> जी जी। हाँ जी।
भाई आप पाकिस्तान के सदर हैं, अगर अगर पाकिस्तान का इलेक्शन कमीशन काम नहीं करता, आप इनडायरेक्टली उसके ज़िम्मेदार हैं। ज़िम्मेदार इस तरह कि आप अलामत हैं। तो अगर आप समझते हैं कि पाकिस्तान का जो सिस्टम है वो आइन और कानून के मुताबिक नहीं चल रहा और बतौर सदर आप नहीं इसको सही कर सकते, तो कम अज़ कम आप एक काम कर सकते हैं, आप रिज़ाइन करें ताकि साबित करके जाए तारीख में कि इस मुल्क में इंसाफ नहीं है, इस मुल्क में आइन नहीं है।
हम्म।
आप तनख्वाह भी ले रहे हैं, हज भी करते हैं, बच्चों को साथ भी ले जाते हैं। और एक चीज़ उन्होंने बड़ी फाइट की थी, एक चीज़ कि जी पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा सैलरी किसकी होनी चाहिए आइनी तौर पे, वो सदर की होनी चाहिए। उन्होंने बाकायदा जद्दोजहद की। तो ये इस तरह तो मैं समझता हूँ वो तो एक सहाफ़ी बने हुए हैं।
राणा साहब रिजाइन करना सोल्यूशन है? आपको क्या लगता है किससे शिकायत कर रहे हैं, उन्हीं हलकों से?
नहीं, लेकिन पहले तो ये देखें कि वो कह क्या रहे हैं, ठीक है ना।
हम्म।
छोड़े ना, क्या कहते हैं मलिक साहब की तो बाबा ब्लैक शीप हैवी यानी वो कभी भी ख़त्म नहीं होती, ठीक है। इनके थ्री बैग हमेशा ही फुल रहते हैं, ठीक है। एक one for the Imran Khan and one for the PTI and one for the क्या कहते हैं प्रेसिडेंट, हाँ, who lives down the lane, ठीक है ना, उनके लिए।
प्रेसिडेंट साहब। हम्म।
तो इनका तो नहीं मैं कह रहा, लेकिन मुझे बताएं कि वो क्या कह रहे हैं।
हम्म।
वो ये कह रहे हैं ना कि ये इंतखाबात में सियासी जमातों को सबको playing level playing field मिलनी चाहिए।
level playing field बराबर मिलना चाहिए।
तो क्या वो अनोखा लाडला कोई चांद मांग रहे हैं?
हम्म।
क्या वो कोई गैर आईनी बात मांग रहे हैं? क्या वो कोई गैर जमहूरी बात कर रहे हैं? क्या ये बात आसिफ पीपल्स पार्टी नहीं कर रही? क्या ये बात फजलुर रहमान नहीं कर रहे?
बिल्कुल कर रही है।
क्या ये बात अचकज़ई नहीं कर रही?
बिल्कुल, जमात इस्लामी भी कर रही है। हम्म।
क्या ये बात जमात इस्लामी नहीं कर रही?
बिल्कुल।
और अगर सिर्फ एक जो लाडला है अगर वो नहीं कर रहा है, जिसके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड और एवन फील्ड सब एक ही जैसे हैं, ठीक है ना, और बाकी सब कर रहे हैं, और अगर president being head of state इस आने वाले एक बड़े वैक्यूम की तरफ इशारा कर रहे हैं कि ये इंतखाबात अगर इस तरह हुए तो इनकी क्रेडिबिलिटी कुछ नहीं होगी, तो क्या कोई गैर आईनी बात कर रहे हैं वो?
एक बराबर है, हाँ जी। हम्म। हाँ जी। बिल्कुल सही।
फिर दूसरी बात ये नहीं, बात क्यों
मतलब बात तो कर सकते हैं ना आप, एक चीज आपको नजर आ रही है, एक हालात आपको नजर आ रहे हैं, तो उसके ऊपर बात तो कोई भी कर सकता है।
सुमेरा बात करने की नहीं बात, वो बात ही नहीं कर रहे, वो मुतालबा कर रहे हैं बीइंग प्रेसिडेंट कि जी आप लेवल प्लेइंग फील्ड दें सबको।
हम्म। हाँ जी। बिल्कुल।
निगरान हुकूमत अगर निगरान हुकूमत का गवर्नर जो है वो बैठ के एक पार्टी के सरबराह से जनूबी पंजाब और अंदरूनी पंजाब की सियासत पे बात कर रहा होगा, प्लानिंग कर रहा होगा, ठीक है, और एक आईजी या डीआईजी एक कन्विक्टेड जो भी है उतना ही है उसे सलूट मारेगा।
हम्म। हाँ जी, बिल्कुल।
तो मियाँ साहब मलिक साहब को मुझे लगता है कि इनके आंखों में ना मियाँ नवाज शरीफ की मोहब्बत का मोतिया उतर आया है, इन्हें और कुछ नज़र नहीं आ रहा, ठीक है ना।
वो भी सफेद मोती।
अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि जो सदर साहब ने जो भी बात की, ठीक है, क्या माजी में जितने प्रेसिडेंट आए वो सारे गैर जानिबदार थे?
जी जी। हम्म।
आसिफ अली जरदारी चेयरमैन पीपल्स पार्टी के तौर पे सदर के फ़राइज़ अंजाम देते थे, ठीक है।
जनाब, बिल्कुल बिल्कुल।
फिर आप या तो आप ममनून हुसैन साहब जैसे लोग ले आए, ठीक है, जिनको कि अपना भी ना पता हो, ठीक है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। मलिक साहब, मलिक साहब उनका मुतालबा गलत है प्रेसिडेंट साहब का?
नहीं, मुझे तो मतलब समझ नहीं आ रही कि रानक बात क्या कर रहा है। और यार आप रियासत की अलामत हो, आप रियासत हो, आप पाकिस्तान हो।
नहीं वो नहीं तो वो एक डिमांड कर रहे हैं ना कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर होने चाहिए, यही तो मैंने पूछा आपसे।
नहीं, किससे डिमांड कर रहे हैं, किससे डिमांड करता है? पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन, मैं यही तो रोना रो रहा हूँ, पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो लफ्ज़ पाकिस्तान है, मैं अलामत की बात कर रहा हूँ, पता है कौन होता है?
<laughs> सही है जी जी,
वो सदर पाकिस्तान होता है।
ऐसा ही है,
ये जो आपके सामने अगर सदर पाकिस्तान खड़ा है ना, वो आपका आइन खड़ा है। वो सारे इदारे इस मुल्क में फ़ौज की ताकत के बारे में कोई शक है आपको? वो आपका आइनी तौर पर फ़ौज का भी सरबराह है। और कमाल है, जो बंदा अलामत है मेरे हकूक़ का, आइन का, जिसने फिर इलेक्शन कराने हैं, जिसने इंश्योर करना है, जिसने डेट देनी है, वो एक बना हुआ है राना अपना इसार आगे मुतालबे कर रहा है कि भाई सुबह उठो, दान साफ करो, इलेक्शन सही करो।
ठीक हो गया।
हुम इज़ आस्किंग, किससे पूछ रहा है? इंडियन प्राइम मिनिस्टर से पूछ रहा है। ही शुड रिजाइन और he should come up with force. उसको कि यार मैं प्रेसिडेंट हूँ, ये बंदा गलत है।
सारे तो रिजाइन कर गए, चले कम से कम प्रेसिडेंट साहब को तो रहने देना, कोई तो उनकी नुमाइंदगी हो।
नहीं देखे सुमैरा, नहीं इस तरह नहीं है, इस तरह नहीं है। आप प्रेसिडेंट है ना, आप प्रेसिडेंट, आप वीक है आपके।
हम्म,
मैं इलेक्शन कमीशन से ये बात की है, आइन के मुताबिक उसने मेरी बात नहीं मानी। और आपको याद है आपके सेक्रेटरी ने आपकी बात नहीं मानी।
ठीक है,
बात ये सुमेरा, अब्बा तब तक ही अब्बा होता है जब तक औलाद उसे मानती है, ठीक है।
एग्जैक्टली ऐसा ही सर सर ऐसा ही है, जब ना माने तो फिर
ना माने तो अब्बे को उठा के भी ओल्ड हाउस हाँ होम में छोड़ आते हैं लोग, ठीक है।
ओल्ड होम में फेंक, सही है।
मलक साहब के तो ना आंखों में हर वक्त ना एक जिसे कहते हैं ना <clears throat> रोना धोना नहीं है, वो रोना तुम क्यों रो धोगे, तुम तो वो लोग हो जो मारते भी और रोने भी नहीं
रोना धोना है।
ये तो खुश है आजकल, ये तो आजकल बहुत खुश है।
देते, ठीक है ना। तुम तुम क्यों रोगे भाई,
<laughs>
नहीं नहीं, ये सदर का
रोना तो हमारी किस्मत में लिखा हुआ है।
रोने धोने वालों को रोने धोने भी नहीं दे रहे ना,
मातम, सदर का मातम शुरू हो
नहीं नहीं
अफसोस।
गया है।
भाई, रोना धोना तो हमारी किस्मत में लिखा हुआ है जो हम आपको पिछहत्तर साल से बर्दाश्त कर रहे हैं, ठीक है ना।
और देख रहे रोने भी नहीं दे रहे ये किसी को।
और दूसरी बात यह है कि जो मैं बात कह रहा था, ये जो कह रहे हैं ना वो हेड ऑफ द स्टेट है, वो यूं कह दे, और जब वो उस वो इलेक्शन कमीशन को कहता है कि तुम इधर आओ और वो नहीं आता, जब वो खत लिखते हैं कि जी मुजव्वज़ा डेट ये है और कोई नहीं मानता, जब और जब उसको खड़े होके छोटे छोटे जिनके ऊपर पचास पचास साठ साठ मुकदमा दर्ज हैं, वो सदर को गालियां देते हैं, तो वो क्या करे सदर?
जी जी जी। हम्म, हाँ जी, नहीं आता, बिल्कुल एग्जैक्टली। हाँ जी, हाँ जी। ऐसा ही। वो मुतालबा मैं तो हाँ, इस बात पे इस्तीफा दे दें, बिल्कुल सही है।
इस्तीफा दे दे बस, उसके बाद एक ही हल है, इस्तीफा दे दे।
अच्छा,
ठीक है,
अच्छा जी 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 जी।
जब जब मज़े की बात है, जब जब ऐसा जब पीटीआई जिस कानून के ख़िलाफ़ थी ना, फौजी अदालतों, तो आप उमरा करने चले गए, पीछे से पता लगा सेनेट के वो भी बड़ा मजलूम है।
हाँ जी।
यार मेरा क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है।
अब देखें उम्रा करना तो हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
नहीं नहीं नहीं, फिर वही बात आप उमरे की तरफ लेंगे। मेरा क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है कि पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक आप आइन पाकिस्तान है, आप पाकिस्तान है, अगर आप इतने बेबस हैं तो आप मुझे क्या मैसेज दे
सर सर। हम्म।
क्या करे, बंदूक उठा के गोलियां मारे,
रहे हैं?
वही तो कह रहे हैं कि पहले जो भी उन्होंने
आप रिजाइन करें।
मौला जट की तरह कोई कंडासा कर
किया
और तो
ले, मैं ਤੁਹਾਨੂੰ
कोई असर नहीं हुआ उनके ऊपर।
भाई इसका इसका मतलब क्या है?
जीन नहीं देंगा, क्या करे वो? ए अब मतलब एक अजीब सी, वो इस्तीफा दे दे, यानी ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ नहीं मान रहे, आइन तुम तोड़ रहे हो, इस्तीफा वो दे दे,
नहीं। अच्छा,
हाँ
मतलब
राना पता क्या कह रहा है?
हाँ जी हाँ जी।
मकाना बात।
राना पता क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि प्रोटोकॉल लो, अच्छे अच्छे इंटरव्यू करो, अच्छी अच्छी बातें करो, तरह लो और साथ
वो अच्छी अच्छी
प्रोटोकॉल
रोते रहो।
बातें नहीं कर रहा
प्रोटोकॉल
यार क्या,
पिछले छह माह से,
तो नून लीग भी ले रही है ना
where is the action, where is the action?
ठीक है, वो कम अज कम आइन की तो बात कर रहे हैं।
ਕਿਹੜੀ ਆਇਨ ਦੀ ਬਾਤ
पीपल्स पार्टी के, एक मिनट है ना जी, आसिफ
मलिक साहब।
जिसकी
अली जरदारी ऐवान सदर में बैठ के जो करता रहे, ठीक है ना, मुस्लिम लीग नून के दौर में जो सदूर थे, जो फाइलें लेके वजीर आजम, ये कह रहे, एक मिनट ठहर जाए यार, वो कह, अगर वो ये कह दे कि जी इमरान खान मेरा कायद है तो बहुत बुरी बात है,
गलत करता रहा, गलत करता रहा, गलत करते रहे हैं, गलत करते रहे हैं,
हाँ जी।
और वजीर आजम जो है एक तेरह साल के मुलजिम के पास मशवरा करने चला जाए रियासत का तो वो ठीक है,
हाँ वो ठीक है, बिल्कुल
वो भी गलत है, वो
ठीक है ना, वो लंदन चला जाए, वो सारे ही गलत है तो फिर ਤੁਸੀਂ
बिल्कुल सही।
सारे गलत।
ਕੀ करने बैठे हुए थे, ਤੁਸੀਂ इस्तीफा दे दो ना
प्रोटोकॉल की बात कर रहे हैं ना, तो आप किसी ओहदे पर भी नहीं और प्रोटोकॉल मिल रहा है वो तो स्टेट
भाई सदर
भाई। अगर सारे ही गलत है मलिक साहब और आप समझे
प्रेसिडेंट है।
राणे का राणे का जो रोना धोना, राणे के रोने धोने से पता क्या साबित हो रहा है कि वो एक शायर बन के शायराना बातें करे, प्रोटोकॉल भी लेता रहे, सदर भी ले, भाई एक्शन do something.
सारा गलत है तो आप इस्तीफा दे दें फिर आप।
अगर पाकिस्तान में फेयर इलेक्शन रिजाइन करते नहीं कर सकते, हाँ,
ਕੀ ਐਕਸ਼ਨ ਗੰਡਾਸਾ ਕਰ ਲੈ ਕਿ ਉਹ ਮੈਂ ਛੋਟੇ ਲਾ ਦਿਆਂਗਾ और ਮੈਂ ਵੱਢ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿਆਂ, ਕੀ
अब इसका अब इसका
तो फिर फिर टॉक शो करें हमारे साथ आके।
करे वो टॉक शो करे।
टॉक शो करें आके हमारे साथ बैठे। चले अगला पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। जैसे इंट्रो में मैंने कहा मलिक साहब के बुशरा बीबी की गिरफ्तारी के कुछ इम्कानात हैं, वो भी उस सूरत में अगर नैब जो है वो थोड़ा उसको और ज़्यादा बारीक बीनी से देखती है जो शवाहिद हैं। अगर ऐसा हो जाता, पहली बात तो ये ऐसा हो सकता है, अगर ऐसा हो जाता है तो पॉलिटिकली इसके क्या इम्पैक्ट्स होंगे, मज़ीद पीटीआई को जो कमज़ोर करने की कोशिशें की जा रही हैं, ये भी उसमें एक पॉइंट हो जाएगा फिर।
देखिए इस वक्त जो ज़राए से जो ख़बरें आ रही हैं ना वो अच्छी नहीं आ रही। मैं मतलब साबिक ख़ातून अव्वल के हवाले से बता रहा हूँ। एक तो एफ आई ए की इन्वेस्टिगेशन हो रही है, एफ आई ए ने जो इन्वेस्टिगेशन की है, मैं आपको इन्फॉर्मेशन की बात कर रहा हूँ, मैं गलत सही की बात नहीं कर रहा।
हम्म हम्म। जी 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 जी।
उन्होंने कहा जी मनी लॉन्ड्रिंग हुई है, इन्होंने जो पैसे इकट्ठे किए हैं वो सारे करप्शन के पैसे हैं जो उन पर इल्ज़ाम लग रहे हैं, इन्होंने बाहर पैसा भेजा।
ठीक हो गया।
एक तो मनी लॉन्ड्रिंग का केस आ गया।
हम्म।
नैब ने जो फाइंडिंग की है उनके मुताबिक जो ज़राए बता रहे हैं कि तीस अरब के करीब इनकी एक जायदाद जो इन्होंने बनाई है इस टाइम के दौरान। और जो अंदर की बात किसी ने मुझे बताई है वो कुछ समझ आई है, वो ये समझ आई है कि किसी तरह ये जो सरकारी रियासती इदारे हैं, ये फ़राह गोगी तक पहुँचे हुए हैं। तो कोई ऐसी कोई सेटलमेंट हो रही है उसके साथ, वो कह रही है कि आप मेरे से इंफॉर्मेशन ले लें, मैंने मैंने भी जो थोड़ा बहुत कमाया कमाया है वो मेरे से ले लें, मेरी जान छोड़ें।
जी जी। हम्म। ओके ओके।
तो लग ये रहा है लग ये रहा है कहीं ना कहीं ऐसे केसेस बन रहे हैं। बाकी फैसला तो अदालतें करेंगी, सच क्या है झूठ हो मेरा तो काम नहीं, मैं तो आपको वो इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ।
हम्म। हाँ पॉलिटिकल इम्पैक्ट इसका जो हो सकता है।
मैं उस इसका पॉलिटिकल इम्पैक्ट ये होगा कि खान साहब के साथ जो उनकी वो आ, आप पॉलिटिकली उनको ये लॉस होगा कि एक जो फिक्रा होता है कि यार इस एक तो उन, उनका एक ही पॉइंट ऑफ व्यू था कि वो एंटी करप्शन थे, वो सच है कि गलत है वो अदालत बताएगी, मगर ये इल्ज़ाम लग जाए खातून अव्वल पे कि वो करप्ट थी, वो जायदादें बनाती थी, वो ट्रांसफ़रों के पैसे लेती थी, वो मनी लॉन्ड्रिंग करती थी, ये इल्ज़ाम ही बहुत पॉलिटिकली डैमेज है उनके लिए।
हाँ जी।
वैसे ये भी मैं आपको बता दूं, जो उनके चाहने वाले हैं वो बिल्कुल इसको बाय नहीं करेंगे, वो यही कहेंगे कि ये रियासत का जबर है, ये वगैरह वगैरह वगैरह।
ऐसा ही है। हम्म।
तो ये ये एक दूसरा उनके लिए मैं समझता हूँ नफ्सियाती ज़रूर दबाव आएगा कि अगर आपकी बीवी, क्योंकि मुझे अच्छी तरह याद है खान साहब जब इस्लामाबाद से आए थे तो उन्होंने किसी का नहीं कहा था कि मेरे कारकुन कहाँ हैं, किसको मार पड़ा, उनको सबसे पहले उन्होंने पूछा था कि मेरी मिसेस कैसी है।
हम्म। जी जी। बिल्कुल उन्होंने बुशरा बीबी का पूछा। मिसेस कैसी हैं बिल्कुल।
तो इनका मतलब है he is very much attach. तो फिर आप एक एक इमोशनली तो धचका लगेगा आपको,
हम्म। या राना साहब आपको क्या लगता है पॉलिटिकली डैमेज होगी पीटीआई इफ़ ऐसा हो जाता है तो?
देखिए
क्योंकि टारगेट तो उनका वही है ना दोनों मियाँ बीवी।
मैं ये समझता हूँ कि हर एक पॉलिटिकल फिगर के साथ एक ना एक ऐसा स्टिग्मा जो है ना वो रहता है।
हम्म।
मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ जरदारी साहब जुड़ गए और जब बेनज़ीर भुट्टो के बराह रास्त करप्शन कोई नहीं पकड़ी गई तो आसिफ अली जरदारी के ऊपर एक तूफ़ान जो था वो बर्पा कर दिया गया, ठीक है ना।
जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो अगर बुशरा साहिबा ने कुछ किया है तो बिल्कुल उनको सज़ा भी मिलनी चाहिए और उन उन्होंने जो बकौल मलिक साहब के जो अगर करप्शन की है, मनी लॉन्ड्रिंग की है,
हम्म। हम्म।
इल्ज़ाम आता है, इल्ज़ाम।
ठीक है ना, ਕੋਈ ਗੱਲ ਤੇ ਖੁੱਲ ਕੇ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰੋ ਯਾਰ, ਹਰ ਵੇਲੇ ਆਪਣੀ ਖੱਲ ਬਚਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, अपने आप को महफूज रखते हो,
सारी सफाई दे रहे
हम
ठीक है ना।
हैं।
आइन और कानून को मानते हैं,
नहीं नहीं बड़े आप आइन और कानून को मानते हैं, मैंने आपको रोजाना जो है वन वे जाते हुए देखा हुआ है, ठीक है ना।
वो असल में मलिक साहब इसलिए एहतियात से बात कर रहे हैं, आप गुस्से ना हो जाए ना कहीं।
मतलब देखे ना कितनी सफाई से अपनी जान बचानी, इल्जाम है उनके ऊपर, खुल के आप उनके खिलाफ या तो आप खुल के बात करें यार, आप साफ ही हैं।
या दो चार दिन में पता लग जाएगा,
ए इन मिन किण मिन विण विण की होंदी है, ठीक है ना,
तीन चार दिन में पता लग जाएगा।
वो आपके गुस्से से बचना चाह रहे हैं, आपको नाराज नहीं करना चाहते ना वो।
निचले रस्ते। नहीं मेरे गुस्से से क्या, मैं तो कह रहा हूं, मैं तो कह रहा हूं अगर बुशरा ने किया है, बुशरा साहिबा ने, तो उन्हें दे दे फिक्स फिक्सर, ठीक है ना, ना माफ करें, खुदा की कसम ना माफ करें।
हाँ जी। बिल्कुल। लेकिन पॉलिटिकल डैमेज
अगर उन्होंने किया है तो उनको उनसे निकालें, और अगर इमरान खान भी इन्वॉल्व है तो निकालें।
जाहिर है, बिल्कुल ऐसा ही है।
लेकिन अगर ये कौन सा तरीका है कि 16 अरब रुपए का एक मनी लॉन्ड्रिंग का फर्द जुर्म जिसके ऊपर आयद होनी थी, अगली समात में जज को कहा गया वो वजीर आजम बन गए।
ऑब्वियसली ऑब्वियसली हाँ जी।
मैं ये कहता हूं कि जिस जिसने इस मुल्क को लूटा है वो कोई भी है, अब रगड़ देना एक दफा सब, ठीक है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही।
लेकिन अपने बुकल के अंदर छुपे छुपे हुए चोरों को भी एक दफा देखें आप। मैं नहीं कह रहा बुशरा ने जितना नुकसान इमरान खान को बुशरा साहिबा की वजह से पहुंचा है शायद किसी की वजह से ना पहुंचा हो, लेकिन इसके बावजूद
हम्म। बिल्कुल। इस इस चीज़ का इमरान खान को एहसास है?
ये तो वो जाने ना, वो उन्हें पर एहसास होगा, मैं कौन सा उनके अंदर बैठा हूँ कि मुझे पता होगा कि वो क्या सोचते हैं, ठीक है। और बकौल में इनके कि वो आए तो उन्होंने वर्कर का नहीं पूछा और क्या नाम है कहा कि वो कहाँ हैं, ठीक है।
अपनी मिसेस का पूछा, बिल्कुल।
अब हो सकता है कि मलिक साहब ज़रा दूसरे किस्म के शौहर हों, अदरवाइज हर शौहर को अपनी बीवी का ख्याल होता है, ठीक है ना।
नहीं यार, लीडर बड़ा होता है, लोग होते हैं यार, इस तरह नहीं होता।
लीडर इंसान ही होता है।
लीडर इंसान घर में होता है, जब सियासत में नहीं होता।
नहीं, हमारा अलमिया मलिक साहब ये है कि हम लीडर को अवतार समझने लगते हैं।
नहीं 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 है वो।
लीडर इंसान होता है, हमारी तरह की गलतियां खामियों के साथ पैदा हुआ होता है वो, ठीक है ना।
पाकिस्तान का मेरी राय में, मेरी राय में सबसे मकबूल लीडर है पाकिस्तान का, सबसे मकबूल लीडर है।
हाँ जी।
आप ना माशाल्लाह एक तरफ आप उसे मकबूल तरीन कह रहे होते हैं, एक
और आगे बीवी से बात कर रहा है,
हाँ जी हाँ जी।
तरफ कह रहे होते हैं बदतरीन कह रहे होते हैं, आप भी शदीद तरीन गलत फहमी के अंदर वो लेते हैं।
आज वाला आज वाली लाइन हम उनकी रिकॉर्ड कर लेते हैं।
उसके कारकुनों को फेंटा पड़ा है, इतनी उनसे जबर हुआ तो आगे सबसे पहले पूछा बीवी
दूसरी चीज और
तो
का।
सुन लें इस बात पे, और नहीं नहीं एक मिनट एक मिनट सुमेरा मेरी सुन लें,
कारकुनों को मिलके वो घर आए हैं ना, घर आके उन्होंने बीवी का पूछा। जी।
कोई कारकुन की बात ही नहीं की।
सुन लें। मैं ना जावेद अशरफ मरहूम मेरे दोस्त थे, वो नून लीग के बहुत डाई हार्ड वर्कर थे, और उस शख्स ने नवाज शरीफ की गैर मौजूदगी में लाहौर में नवा मुस्लिम लीग नून को जिंदा रखा।
हम्म। हम्म।
नव जावेद अशरफ शहीद कहता हूँ मैं उसे।
बिल्कुल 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 ठीक है।
उनके भाई असद अशरफ भी इस टाइम भी सेनेटर हैं नून लीग के।
ठीक है।
नवाज शरीफ ने उनके घर जाके कहा कि बेनज़ीर भुट्टो कातिल हैं जावेद अशरफ की, ठीक है।
सही।
और फिर उसके बाद दूसरे दिन हाथ मिला लिया, ठीक है।
वहां भी सियासत चमकाई जाके, ठीक है।
वो तहरीक निजात चली, नून लीग के वर्करों ने अपनी दस हजार कुर्बानियां दी।
हाँ जी।
नवाज शरीफ को एक फोन आया, वो, वो हेलीकॉप्टर में गाड़ी में बैठे और पिंडी चले गए।
और हाँ बिल्कुल।
और पता नहीं आप कहाँ की बातें कर रहे हैं।
सब गलत है, सब गलत है।
अच्छा सब
वर्कर्स का नाम वो लेते हैं, जलसों
नवाज शरीफ ने सारा गलत किया।
गलत है, सब गलत है,
में खड़े होके वर्कर्स का नाम लेते हैं ना वो।
नहीं, ये ये जरा सुमेरा मुझे ये समझाओ, ये ये समझाओ, ये कहाँ की दानिश है कि अगर कोई खान में ये खामी है तो ये नवाज में भी खामी है।
सब गलत है, सब गलत है।
ये इस नहीं, मेरी सुन लो ना, ये तुम्हारा फार्मूला है, इस सदर में खामी है यार।
ये फार्मूला आपका है भाई, मेरा नहीं है, आपका है। मैं बात मशीक की कर रहा तो आप जाके इमरान पे खड़े हो जाते हैं।
अगर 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 नवाज शरीफ संजीदा नहीं है तो शेम है। अगर नवाज शरीफ अपने कारकुनों से मुखलस नहीं है, अच्छी बात नहीं है। अगर नवाज शरीफ झूठ बोलता है, गलत बात है। मैं कब सपोर्ट कर रहा हूँ? मैं तो कह रहा हूँ आप आइन और कानून के मुताबिक चलें। अगर आप लीडर हैं तो यू लव योर पीपल, आप अपने लोगों के साथ खड़े होते हैं, आपकी पर्सनल लाइफ नहीं होती बाय the way.
ठीक है मलिक साहब।
हाँ
आप अगर आइन के साथ खड़े हैं ना मलिक साहब, तो सदर से मुतालबा ना करें, उन लोगों से मुतालबा करें जिन्होंने आइन की को तोड़ा है, जिन्होंने जाके कहा कि जी इलेक्शन हम नहीं कराएंगे,
हाँ जी बिल्कुल।
तो सदर भी तरह ना ले, तरह
उनके लिए बात करें ना। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਭ ਤੋਂ सॉफ्ट टारगेट सदर है, वो इस्तीफा दे दे।
तो भाई प्रोटोकॉल ना ना ले, फिर प्रोटोकॉल ना ना ले, तरह ना ले, बताया आगे कहाँ पागल है।
आप करें ना बात उन लोगों की जिन्होंने जाके कहा कि हम नहीं मानते आइन को। प्रोटोकॉल बच्चे दे दे, प्रोटोकॉल ना ले, प्रोटो और जो पूरा पाकिस्तान प्रोटोकॉल ले रहा है उस पर कोई
फिर प्रोटोकॉल क्या
सबसे वापस लो,
बात नहीं करते आप।
चले मलिक साहब,
सबसे लो।
ले पूरा प्रोटोकॉल ना ले।
मलिक साहब मकबूल तरीन लीडर की, मकबूल तरीन लीडर की आप बात कर रहे हैं कि वो अभी भी मकबूल तरीन लीडर है, उनको तो छोड़ते जा रहे हैं सारे।
हाँ
क्या उनके जो साथी थे उनको इस चीज़ का एहसास नहीं है? क्या ऐसा प्रेशर है, क्या दबाव है, क्या रीज़न है? असद उमर साहब भी मुस्ताफ़ी हो गए, पहले उन्होंने आके एक सॉफ्ट सी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, अब उन्होंने एक बयान दे, दे दिया है।
इमरान खान साहब तो अकेले होते जा रहे हैं।
देखें पाक, पाकिस्तान का जो पॉलिटिकल सिस्टम है ना अगर कोई ये समझता है कि यहाँ पॉपुलर है तो आप नंबर वन है ऐसा नहीं है।
हम्म।
इस निज़ाम को आपको समझना पड़ेगा। आ, किसी समझदार बंदे ने कहा ना कि नौ मई जो था वो पाकिस्तान का सितंबर अलेवन है और यहाँ एक बड़ा मशहूर ज़माने कॉल आई थी कि किसी अमेरिकन ने जनरल मुशर्रफ से पूछा था are you with us are you against us अब इस रियासत ने इस निज़ाम ने एक लाइन लगाई हुई है।
हम्म।
उस पर लाइन पे लिखा हुआ है कि आप हमें एक स्टेटमेंट दें अगर आपने सियासत करनी है कि आप नौ मई के साथ हमारे साथ हैं कि इस साइड पे है।
ठीक है। हम्म। ओके।
अब ये जो असद उमर जैसे लोग हैं ना ये इनके पास इनको पता है कि अगर हम पॉपुलर चलते हैं मकबूलियत में जाते हैं तो यहाँ पे फिर हीट आती है।
हम्म हम्म।
तो मेरा ख्याल है ये साबित ये हो रहा है कि आपकी पार्टी का जनरल सेक्रेटरी बड़ी खान साहब की इनके बारे में लंबी लंबी बातें करते थे बहुत बड़ा इकोनॉमिस्ट है वज़ीर ख़ारजा बना तबाह बर्बाद कर दिया पाकिस्तान I am F के पास ही नहीं गया।
हाँ जी।
अब जनरल सेक्रेटरी जो आपका दिल है जो आपकी पार्टी का ऑर्गेनाइजेशन का फेस है वो भी आपके साथ नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि इससे दो चीज़ें साबित हो गई हैं कि अगर पीटीआई का चेयरमैन मकबूल और मैं मैं पर्सनली बिलीव करता हूँ he is very popular zero organisation party में ना कोई सेकंड लीडरशिप है ना कोई थर्ड लीडरशिप है हर चीज़ गुम हो गई है हर चीज़ हाथ से निकल गई है।
हम्म। hmm hmm hmm.
और आप इस तरह पाकिस्तान में सियासत नहीं कर सकते ख़ास तौर पे आप इलेक्शन नहीं लड़ सकते इलेक्शन जीत नहीं सकते ये सबसे डेंजरस चीज़ है।
सही। राना साहब नो ऑर्गेनाइजेशन सेकंड लीडरशिप भी कोई नहीं है और फिर उनके बहुत करीबी साथी जो हैं वो भी उनको छोड़ के जा रहे हैं पहले भी बहुत तरह छोड़ गए। इनका पहले मैंने बात की कि लग रहा था कि शायद वो सॉफ्ट एक देख के प्रेस कॉन्फ्रेंस साइड पे हो गए हैं लेकिन अब उनका भी बयान आ गया वो भी अब साथ नहीं है।
देखिए मैं ना वो ये शायद पता नहीं नाम शायर का मुझे अभी नहीं आ रहा, मैं आपको नाम भी बताऊंगा। उनकी एक गज़ल के दो शेर सुनाता हूँ जो इस टाइम मेरा ख्याल है कि जेल की सलाखों के पीछे इमरान खान सोचते होंगे कि खुली जो आँख तो वो था न वो ज़माना था, खुली जो आँख तो वो था न वो ज़माना था, दहकती आग थी, तन्हाई थी, फसाना था।
जी। हम्म। आहा खुली जो आंख। आहा हा वाह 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 वाह।
और ये क्या कि चंद ही कदमों पे चल के थक थक के बैठ गए, ये क्या कि चंद ही कदमों पे थक के बैठ गए, तुम्हें तो साथ मेरा दूर तक निभाना था।
हम्म ये क्या के चंद ही निभाना था। आहा वाह वाह वाह।
तो ये क्या कहते हैं, कानून फितरत है, ठीक है, ताकत के सब साथी होते हैं और मुश्किल वक्त के साथी नहीं होते।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन
लेकिन मुश्किल वक्त बाकी पार्टीज पे भी आया।
नहीं, इस तरह नहीं आया। I am sorry, मैं अगर थोड़ा सा करूं कि किसी जमात में पंद्रह पंद्रह दफ़ा ज़मानतों के बाद लोग जेलों में नहीं रहे और किसी दौर में भी जजेस को, हाई कोर्ट के जजेस को ये नहीं कहना पड़ा कि मेरा ख्याल है आप एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें, हम तो नहीं रहा कर सकते आपको, ठीक है ना।
हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल एग्जैक्टली।
तो कभी ऐसा नहीं हुआ। लेकिन असल चीज़ यही है कि मुश्किल वक्त में जो लोग साथ खड़े होते हैं ना, उनका औखे वेले और सौखे वेले लोगों के कद काट का पता चलता है।
पता चलता है। हम्म।
वो एक आदमी एक कब्र के ऊपर ना पंखा झल रहा था तो एक बंदा गुजरा तो उसने कहा कि, कि किसकी कब्र है? उसने कहा मेरी बीवी की कब्र है।
हम्म।
तो उसने कहा इतनी मोहब्बत करते हो कि तुम पंखा झल रहे हो? तो उसने कहा नहीं मोहब्बत नहीं करता, इसने कहा था कि दूसरी शादी कर लेना लेकिन मेरे कब्र की मट्टी सूख लेने देना, तो मैं कब्र की मट्टी सुखा रहे हैं।
<laughs> मट्टी सुखा रहा हूँ।
ठीक है, ये वो लोग हैं जो कब्र की मट्टी भी नहीं सूखने देते।
वाह वाह वाह। हम्म हम्म हम्म।
ठीक है, वक्त तेजी से बदल गया और तुम वक्त से भी तेज निकले। ठीक है, तो ये बुजदार ये वो सारे जितने भी हैं ये सियासी मुर्दार वक्त आने पे अपना असल रंग दिखाते हैं।
हाँ बिल्कुल।
तो मैं समझता हूँ कि असद उमर बहुत पहले जा चुके थे, आज ऐलान किया है उन्होंने।
हाँ जी, यानी जब इन्होंने कॉन्फ्रेंस की थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस, तब जा चुके थे वो।
हाँ, यानी कि ये उनकी मतलब सियासी पीटीआई से वफात हो चुकी थी, कफन दफन का आज ऐलान हुआ है।
हम्म।
तो ये कोई इतनी बड़ी मेरे लिए तो कोई बड़ी बात नहीं है।
ठीक हो गया, ठीक हो गया। अब ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो हम बात करेंगे कि निगरान वज़ीर आज़म जो है उनकी सऊदी अरब यात्रा और फिर जो ओ आई सी अरब लीग का हंगामी इजलास हुआ गज़ा की मौजूदा जो सूरत हाल पर, उस पर भी हम बात करेंगे। कुछ दीगर मौजू जो हैं उसको भी ज़ेर बहस लाएंगे। ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद हाजिर हैं और अब हम बात करेंगे पाकिस्तान टेलीविज़न की, जो कि हमारा एक सरकारी इदारा है, सरकारी टेलीविज़न है। उसमें कुछ मुबैना तौर पर बेज़ाब्तगियाँ हैं और कुछ भर्तियों का मामला है, उस पर तफसील से हम बात करेंगे। मोहसिन रज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं, क्योंकि इनका ट्वीट भी आया है इसके ऊपर, तो हम चाहेंगे कि हम इनसे बात करें। मोहसिन साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। कहिएगा क्या देख रहे हैं आप पाकिस्तान टेलीविज़न में? आपका एक ट्वीट भी आया, हमने उसको पढ़ा भी, आपने बहुत डिटेल में उसमें बातें लिखी हैं। मामला है क्या, क्या इशूज चल रहे हैं वहाँ पे? आवाज़ नहीं आ रही।
देखिए, पाकिस्तान टेलीविज़न में निगरान हुकूमत के आने के बाद बड़े पैमाने पे बेज़ाब्तगी है और करप्शन हो रही है।
हम्म हम्म।
इसकी मैंने कई मरतबा निशानदेही भी की और इसके जितनी भी दफ़ा मैंने पाकिस्तान टेलीविज़न के मामलात के बारे में लिखा है तो तमाम बातों का सबूत भी मैंने दिया है। अभी हाल ही में पीटीवी में जो एक डायरेक्टर एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर रखा, रखा गया था दो साल पहले, उसकी तनख्वाह में एक दो साल के अंदर दो लाख चालीस हजार से इजाफा करके दस लाख से ज़्यादा कर दी गई।
जी जी। हम्म।
अभी तक कोई ऐसा पीटीवी में रूल्स नहीं है जिस रूल्स का हवाला दिया गया है, न ही उसकी उसके लिए कोई इश्तिहार दिया गया, न ही उसके लिए कोई इंटरव्यू किए गए और अपने तौर पे मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ने एक शख्स को नवाजने की कोशिश की जो कि सोलह माह पीटीआई की हुकूमत में उन्हें नवाजता रहा और उनको लाखों रुपए के तजज़ियाकार के तौर पे मुआवजा देता रहा।
हम्म।
राना साहब, आप कुछ पूछना चाहेंगे मोहसिन साहब से?
मोहसिन भाई, वो जो आपने अपने ट्वीट में कुछ चीज़ों की जानिब इशारा किया है, तो इत्तलात तो ये हैं कि कुछ तब्दीलियाँ भी हुई हैं, कुछ सेक्रेटरी इत्तलात के तब्दीली की भी इत्तलात थी और इस तरह की। तो क्या अभी वज़ारत इत्तलात में एक जो खलबली सी पिछले दिनों देखी गई, कुछ साबिक सेक्रेटरी इत्तलात का इजलास भी हुआ, उसमें भी उन्होंने इस पे बात की कि ये जो आप डीएमजी ग्रुप से लोग आ जाते हैं और इस तरह का मामला होता है, तो पीआईओ के हवाले से भी मौजूदा सेक्रेटरी इत्तलात ने भी अपनी रिजर्वेशन दी थी।
हम्म।
तो क्या को ये जो खिचड़ी पक रही है, कोई इसका आपको कोई रास्ता नज़र आ रहा है कि नहीं?
ये जो साबिक सेक्रेटरी इत्तलाआत ने कंसर्न शो किया था वो भी इसी वजह से था कि वज़ारत इत्तलाआत के जो इदारे हैं, रेडियो पाकिस्तान, पीटीवी और पीआईडी, इनको गैर प्रोफेशनल लोग चला रहे थे और हालत ये हो गई कि रेडियो पाकिस्तान ने खबर चला दी कि वज़ीर आज़म काकड़ ने इसराइल की सफारती और सियासी हिमायत जारी रखने का ऐलान किया और वो खबर भी चार दफ़ा चली रेडियो के
बिल्कुल बिल्कुल
ऑन एयर हो गई।
बुलेटिन में।
ऐसा ही।
फिर पीटीवी ने एक ऐसी खबर चला दी जिससे इंडियन मीडिया ने फ़ायदा उठाया कि मियांवाली एयरफोर्स पे एक एयरफोर्स अफसर शहीद हो गया। हालांकि हुकूमत का मौक़िफ़ था और हकीकत भी यह है कि मियांवाली एयरफोर्स में कोई शहादत नहीं हुई और जो अफसर की खबर उन्होंने चलाई वो हार्ट फेल होने से बना था।
हम्म।
इसके अलावा उन्होंने एक प्रोग्राम भी चला दिया जिसमें सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात के ख़िलाफ़ इंतहाई शरअंगेज़ प्रोपेगेंडा किया गया और उसका इस वक्त भी वावेला अरब सोशल मीडिया में मचा हुआ है कि पाकिस्तान के सरकारी टेलीविज़न ने सऊदी अरब के खिलाफ ये प्रोग्राम चलाया है कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि सऊदी अरब इसराइल की हिमायत कर रहा है, हालांकि ऐसी कोई बात नहीं थी।
हम्म। जी मलिक साहब।
अच्छा मोहसिन भाई, ये बताइएगा, जब एक रियासती इदारा है और उसमें तो प्राइवेट में तो चलो काफ़ी चीज़ें होती हैं पर्सनल, मेरा सवाल ये कि इतने एम्प्लॉयज़ हैं, जिस तरह कहा जा रहा है और समझ भी आ रही है कि एक ही बंदे को दो हज़ार मिल रहे हैं, एक को दो लाख मिल रहे हैं, एक को दस लाख मिल रहे हैं, तो एम्प्लॉयज़ की कोई यूनियन, कोई ऐसा सिस्टम नहीं है कि वो सरकार को, इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री को या अदालतों पे जाके इंसाफ लें, ऐसी कोई वहाँ पे मैकेनिज्म नहीं है?
पीटीवी में बहुत ही माहौल जो है तंग है, लोगों को अपने जॉब की फिक्र है और कोई आदमी अदालत जाने से घबराता है क्योंकि उन्हें पता है कि वज़ीर इत्तलाआत जो है वो पहले पाकिस्तान के भी डीजी रहे और पहले इससे पहले बस अमेरिका में रहे, उन्हें टीवी का कुछ पता नहीं है और उन्होंने मामला एक और शख्स के हवाले कर दिया जो कि उनका मोहसिन था और उसने टीवी में तबाही मचा दी है, लेकिन वज़ीर इत्तलाआत को इसकी कोई फिक्र नहीं है, बल्कि वो अभी भी कोशिश कर रहे हैं कि एक ऐसे आदमी को जो कि पीटीवी में दोस्त इस्लामी ममालिक से ताल्लुकात ख़राब करने में उसका एक अहम किरदार है, उसे इंटरनेशनल रिलेशन भी दे दिया जाए।
हम्म।
तो इसमें कोई इस्लाह या आप क्या रिकमेंड करेंगे कि ये वाकई एक पाकिस्तान की वॉइस बने, पाकिस्तान की रियासत का माउथ पीस है, बड़ा हमारे लिए तो बड़ा कीमती है, तो क्या आप सजेस्ट करते हैं इसको किस तरह सही किया जा सकता है?
तो मैं ये तो मेरी राय है कि प्रोफेशनल लोग जो हैं, पीटीवी के लोग जो हैं, उनके साथ आप निजी शोबे के लोग भी लाएं, लेकिन उन्हें ये इख्तियार मत दे कि वो पीटीवी का हुलिया ही बिगाड़ के रखते हैं।
सही।
पीटीवी एक स्टेट टेलीविज़न है, उसका काम है कि स्टेट का जो प्रोपेगेंडा है और उसका मौक़िफ़ है उसे बयान करना है।
हम्म।
अगर वो स्टेट के मौक़िफ़ के खिलाफ अगर खबरें चलाता है, प्रोग्राम करता है, तो उसका मतलब है कि ये किसी और का एजेंडा है, स्टेट का एजेंडा नहीं है। और इसमें हमारे इदारे भी, मैं हैरान कुन बात यह है कि हमारे इदारे भी खामोश हैं और वज़ीर आज़म काकड़ साहब जो कि मीडिया के बहुत समझते भी हैं, वो उन्होंने भी अपनी आंखें बंद की हुई हैं।
ठीक है मोहसिन रज़ा साहब, आपने हमें इस बारे में ज्वाइन किया, आपने हमसे बात भी की, आपका बहुत शुक्रिया। राना साहब, उन्होंने ये बात की कि सैलरीज़ की उन्होंने बात की कि पहले इतनी थी फिर इतनी हो गई, अब और उनके प्रोफेशनल ना होने की भी बातें हो रही हैं, तो ये पीटीवी में आखिर हो क्या रहा है? इतना एक हमारा एक स्टेट इदारा है, ज़ाहिर है मॉनिटर भी उसी को किया जाता है वर्ल्ड इंटरनेशनल लेवल पे, तो फिर ये क्यों कोताही की जाती है?
देखिए, अभी पहले कुछ अर्सा पहले पीटीवी पे एक बहुत बड़ा इशू बना था इसी तरह का, और वो इशू ये था कि जो पीटीवी के प्रोग्रामों में नक्शा दिया गया उसमें आज़ाद कश्मीर को मकबूजा कश्मीर का हिस्सा दिखाया गया।
जी जी। हम्म। जी जी बिल्कुल।
उस पर बड़ा शोर मचा और तहकीकात भी हुई और ये फिर वही जो पाकिस्तानी वाला तरीका होता है कि एट द एंड कुछ भी नहीं निकला।
ऐसा ही।
अब सूरत हाल जो है वो ये है कि एक दौड़ मची हुई है सेक्रेटरी इत्तलाआत शिप के लिए।
हम्म।
डीएमजी ग्रुप के कुछ ऑफिसर्स हैं जिनकी ख्वाहिश है कि ये हमें मिल जाए। उससे क्या होता है कि जो वज़ारत इत्तलाआत के जो प्रोफेशनल वो लोग हैं उनमें एक अनरेस्ट पैदा होता है, क्योंकि वो आता है, वो आके पहले तो कुछ वक्त लेता है बातें समझने में और अपने बंदे सेट करने में, और वो जो एक प्रोफेशनल ग्रोथ होती है वो रुक जाती है।
ठीक है। जी जी। ठीक है। ठीक है।
मिसाल के तौर पे अब जो एक साहब बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं इस मामले में, उनकी दिलचस्प बात यह है कि उनके ज़िम्मे माजी में मुस्लिम लीग नून के दौर में ये था कि वो सीट्स जो जब मियाँ नवाज़ शरीफ साहब आते थे तो उससे पहले कुर्सियाँ तक वो तय करवाते थे कि यहाँ ये बैठेगा, यहाँ ये बैठेगा, यहाँ ये बैठेगा।
हम्म हम्म। हम्म। सही सही।
एक दफ़ा उन्होंने उनकी वजह से एक बड़ा बहुत बड़ा इशू भी बना और उन्होंने मियाँ साहब को शिकायत की कि जी जो ये जनरल साहब आते हैं ये कैप पहन के नहीं आते, तो ये इसलिए कैप पहन के नहीं आते ताकि आप इन्हें आपको सलूट ना करना पड़े।
अच्छा। हम्म। ओ अच्छा।
ठीक है, वो अफसर मेरे ख्याल है आजकल बलूचिस्तान में कहीं पे हैं।
हम्म। ठीक है।
तो उसके बाद फिर एक इजलास हुआ और इजलास में ये कहा गया कि जी उन आप उस कैप पहन के आए जनरल साहब और हमें सलूट करें।
हम्म हम्म।
अब ये जो पिछले दिनों पीटीवी में दो चीज़ें हो गई, एक जो अभी मोहसिन साहब ने बताई और एक ये खबर चल गई कि सऊदी अरब ने मिज़ाइल फायर किए हैं आ, उस पे गज़ा पे।
जी। हम्म।
मैंने कल भी ये बात की थी, ठीक है, ये की।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल हमने डिस्कस किया था कल। हम्म।
अब ये सारा नेक्सिस को अगर मिलाएं, वो नक्शा, फिर ये फिर ये, उन 2019 में आए थे एमबीएस मोहम्मद बिन सलमान, तो उस टाइम भी कुछ सहाफ़ियों ने, अदनान खशोगी एक सहाफ़ी थे जो कत्ल हो गए, तो उसका शोर बड़ा मचाया था, तो एमबीएस को ज़रा थोड़ा एम्बेरस करने के लिए, लेकिन वो नहीं हो सका।
जी जी बिल्कुल ठीक है। जी जी बिल्कुल उनका कत्ल हुआ था। हम्म हम्म हम्म। जी जी जी।
अब ये सारा कुछ अगर एंटी स्टेट मामलात जो हैं और स्टेट के सबसे बड़े चैनल के स्क्रीन पे होंगे तो ये बड़ा खौफनाक काम है।
हम्म। बिल्कुल ऐसे
और मेरा ख्याल है कि इस पे वज़ीर आज़म साहब को वक्त निकाल के, दौरों से वक्त निकाल के थोड़ा सा इस तरफ भी तवज्जो देनी चाहिए कि जो रियासती चैनल है उसकी ज़रा सी गलती हमारे लिए कितना बड़ा नुकसानदेह हो सकती है।
सख्त एक्शन। हाँ जी।
जैसे मियाँ साहब ने एक दफ़ा जोश जोश में कहा था कि जी बम्बई मुल्क के अटैक के मुलजिम पाकिस्तान में तो हमें लेने देने के देने पड़ गए थे।
हाँ जी हाँ जी।
तो ये बाज़ औक़ात इस तरह के मामलात का कहीं हमें और जवाब देना पड़ जाता है।
बिल्कुल ऐसे ही। मलिक साहब, डू यू थिंक कि फ़र्द वाहिद की गलती थी या फिर इसके पीछे कोई प्रॉपर प्लानिंग हो सकती है, या ये क्या इशू हुआ है, क्यों हुआ ऐसे?
नहीं, इनएफिशिएंसी है। दे, देखें ना, कोई मैं कोई, कोई खुशी से ये बात नहीं कर रहा।
हम्म।
पीआईए देख लें आप, रेलवे देख लें आप, कोई सरकारी सुई गैस देख लें। जब टेलीविज़न फ़ोन है, आपकी तो उम्र छोटी है, हमारे ज़माने में तो वज़ीर और पता नहीं वज़ीर आज़म से लोग तल्ले करते थे कि यार एक एक पैसे हमने देने हैं कि फ़ोन लगवा दो। प्राइवेट हुआ है तो आप रिक्शे से अपना टांगे से उतरे तो सामने जी सिम ले लें। तो हमारी रियासत की जो इनएफिशिएंसी है वो तो कमाल है ना, सौ में से दो सौ नंबर है। जिस महकमे को हाथ लगा लो, ये दुनिया का वाहिद टेलीविज़न है, आप सुन के हैरान रह जाएंगी।
हम्म।
ये मुसलमानों का मुल्क है, अल्लाह का शुक्र है मुसलमानों का मुल्क। हर मस्जिद में जो बिजली का बिल आता है उसमें पीटीवी की फ़ीस होती है।
जी।
आप अगर क्रिश्चियन है, अगर आपका चर्च है तो आप पीटीवी को पैसे दे रहे हैं, यानी कि ये वो इदारा है जो पहले दिन अरबों रुपए आपके सामने पड़े हैं। और मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन देता जाऊँ, मैं मुझे एक ज़माने में हो सकता है ये मैं फ्रेश नहीं हूँ, सबसे ज़्यादा जो पैसा लगता है ना पीटीवी का वो हेल्थ पे लगता है।
हम्म हम्म।
सारे एम्प्लॉय जाके ना वहाँ से दवाइयाँ लेते हैं, फिर बाहर आधी कीमत पे बेच देते हैं। इतना मतलब आप पूरा पाकिस्तान जिंदाबाद है, ये भी रेलवे ही है, अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह।
और ये मलिक साहब मलिक साहब चूँकि पीटीवी के एक वक्त में कंट्री हेड भी रहे तो ये शायद बताएं कि जो ये पैसा बिलों का आता है ये पूरे पाकिस्तान से, इसमें भी बड़ी दिलचस्प चीज़ें हैं कि ये पैसा कहाँ आता है, फिर कितने अरसा किस बैंक में स्टे करता है और उसका जो वो बनता है ऊपर का क्रीम बनती है वो फिर कैसे तकसीम होती है।
हम्म ठीक है।
तो वो वो भी एक बड़ा दिलचस्प कहानी है, वो किसी दिन फिर मैं आपको
ठीक, फिर
नहीं नहीं, मैं मैं एक
सुनाऊंगा।
डिस्कस करेंगे मलिक। जी जी।
छोटा सा कमेंट मैं सलाम करूँगा। ये प्राइवेट हम लोग जो हैं, हम तो हमें तो इश्तिहार भी लेने हैं, हमने अपना रेटिंग भी लेनी है, हमने परफॉर्म करना है, हमने हमने परफॉर्म करना है, हमने न्यूट्रलिटी भी रखनी है, पाकिस्तान से मोहब्बत भी दिखानी है, रियासत को भी बचाना है और तरह भी लेनी है।
हाँ जी, रेटिंग की तलवार आपके बिल्कुल ऐसे ही। एग्जैक्टली
वहाँ तो आपको जरा अरबों रुपए आपके सामने पड़े हैं टैक्स पेयर के, और आप ये गलतियाँ कर रहे हैं।
बिल्कुल।
आखिरी पीटीवी का कारनामा जिससे उन्हें पैसे आए थे ना, वो अर्तुगरुल ड्रामा था।
हम्म। जी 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 बिल्कुल।
यानी ये खुद अपने तौर पे एक ड्रामा प्रोड्यूस नहीं कर सकते।
हम्म।
सबसे ज़्यादा एसेट्स पीटीवी के हैं, सबसे ज़्यादा प्रोड्यूसर्स पीटीवी के, सबसे ज़्यादा एपीस पी उसमें हैं।
पीटीवी है।
यानी आप एनएलई जो होता है नॉन लीनियर एडिटर, वो एक एक प्रोग्राम के लिए बारह बारह हैं।
एडिटर जी जी।
और आलम यह कि एडिटिंग का कि मैंने खुद वहाँ पे मशीनों पे ईंटें रखी रख देखी हैं कि ये है, और एसी नहीं है तो वो अब मशीनें बंद भी हो जाती हैं।
ऐसा ही है। मलिक साहब, वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर आज़म साहब की बात हो रही है कि उनको जो है वो अपने दौरों से फुर्सत अगर मिले तो वो इस तरफ भी तवज्जो दें। निगरानी वो अंदर की तो उनसे निगरानी हो नहीं रही, लेकिन बाहर वो मौजूद है इस वक्त। जो आज इजलास शुरू हुआ है उसमें वो है। आपको लगता है कि ये जो इजलास हो रहा है इसका कोई फ़ायदा होगा? हंगामी इजलास तलब किया गया गज़ा की जो मौजूदा सूरत हाल है उसके ऊपर, do you think it will impact?
देखें, आप कोई भी किसी भी चीज़ को उसकी हिस्ट्री से देखते हैं, उसकी माजी से। ये पचास साल से ज़्यादा हमने ये ऑर्गेनाइजेशन जो ओ आई सी हमने बनाई है, और ये बड़ा खसूसी सेंसिटिव इजलास है अरब और मुस्लिम ममालिक का, और उसमें मेरा लिए मेरा नहीं ख्याल मौजूदा हिस्ट्री में इतने हेड ऑफ स्टेट्स इकट्ठे हुए हैं।
हाँ जी। बिल्कुल।
अब मैं कुछ थोड़ी सी और बात करने जा रहा हूँ। मैं मैं समझता हूँ कि हम इस जिस रोमांस में है ना, ये शायरी दुख हमें समझता कोई नहीं, अखलाक खलूक, दुनिया जिस पे खड़ी है ना, दुनिया डंडे पे खड़ी है, दुनिया माइट पे खड़ी है, दुनिया पैसे से खड़ी है।
हाँ जी, हाँ जी।
मैं थोड़ी सी आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ, फिर मैं एक मिनट में अपनी बात ख़त्म कर रहा हूँ।
श्योर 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 श्योर।
मैं आज ही स्टडी कर रहा था, दुनिया में तकरीबन फिफ्टी सेवन मुसलमान ममालिक हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें पाकिस्तान भी शामिल है।
हाँ जी।
हम तकरीबन दुनिया का वन फिफ्थ है। अगर दुनिया में पांच इंसान आपको नज़र आएंगे उसमें एक मुसलमान होगा। ठीक हो गया जी।
हम्म।
दुनिया का जो फ्यूल है, जो एनर्जी है, सेवेंटी परसेंट मुसलमानों के पास है, मुसलमानों के एरिया में।
ठीक है।
आपको ये बताने की ज़रूरत नहीं हो क्या है। इसी तरह जो इंडस्ट्री में जो चीज़ें मटीरियल यूज़ होता है ना, सिक्सटी परसेंट इनके पास है।
ठीक है।
आबादी भी मैंने बता दी। अब आप आप रो सकती हैं जो मैं आपको बताने लगा। दुनिया में जितना पैसा है ना, उसका सिर्फ पाँच परसेंट मुसलमानों के पास है।
हम्म हम्म।
57 मुल्कों के, 57 मुल्कों को इकट्ठा कर लें, अकेला फ्रांस सबसे ऊपर है। मैं फाइनेंशियल बात कर रहा हूँ। तो बात सिंपल सी है, दुनिया जोरावर दी पंजाबी में कहते हैं, माइट इज़ राइट है ये। बाकी तो हमने टॉक शो की इखलाक इखलाक रखा हुआ है।
हम्म।
आपने अगर मुसलमानों ने वाकई अपने आप को बचाना है तो अपनी हिफाजत करनी होगी, हमें इंडस्ट्रियलिस्ट होना पड़ेगा, हमें हमें प्रोडक्टिव बनाना पड़ेगा, हमें साइंटिफिक होना पड़ेगा, हमें अच्छी फ़ौज बनानी पड़ेगी। अगर हमारे मसल्स नहीं होंगे तो हमारे फ़लस्तीन पे भी हम रोते रहेंगे, हम कश्मीर पे भी रोते रहेंगे, हम अफ़गानिस्तान पे भी रोते रहेंगे, हम लिबिया पे भी रोते रहेंगे, हम लिबनान पे भी रोते रहेंगे और अच्छी अच्छी प्रेस कॉन्फ्रेंसें करेंगे और हम टॉक शो करते रहेंगे।
राना साहब, एहतजाज करना, मजम्मत करना, इससे सॉर्ट आउट हो जाएगा ये इशू?
देखें, वैसे सॉर्ट आउट तो नहीं होता, लेकिन बहरहाल जब एहतजाज होता है तो मैटर ज़रूर करता है।
हम्म। हम्म।
अगर यूरोप आज खड़ा हो गया है फ़लस्तीनियों के साथ तो उस एहतजाज से जंगबंदी तो नहीं हुई, लेकिन उस जंगबंदी के लिए प्रेशर ज़रूर डेवलप हुआ, उन मुल्कों पे भी प्रेशर डेवलप हुआ।
हाँ जी, बिल्कुल ऐसा ही है।
तो ये तो है।
हम्म।
जो मलिक साहब बात कर रहे हैं बिल्कुल ठीक कर रहे हैं कि ये सत्तावन मुल्क इकट्ठे होंगे तो इकट्ठे होके करेंगे क्या सिवाय एक रेजोल्यूशन के कि जंग बंदी होनी चाहिए, और क्या कर सकते हैं ये?
हाँ जी, एग्जैक्टली।
ठीक है, हालांकि मुझे तो एग्जैक्ट नहीं पता इकोनॉमी के फिगर्स का, या मलिक साहब के पास ये होते हैं कि मुस्लिम जो मुल्क हैं उनके पैसे किन किन ममालिक के अंदर मौजूद हैं, मुस्लिम हुक्मरानों के पैसे किन किन ममालिक के अंदर मौजूद हैं और वो उन पैसों के साथ वो उनके बैंक कैसे ग्रो
नंबर्स, जी जी। हम्म।
वहीं पे हैं जो इसराइल की मदद कर रहे हैं, ये मैं आपको बता देता हूँ।
करते हैं, ठीक है ना। हाँ, तो जाहिर है स्विस बैंक और ये बैंक, अमेरिकन बैंक, ये सारे यहूदियों के ही है ना।
<laughs> ज़ाहिर है। एग्जैक्टली।
तो बात ये है कि मुन्नू भाई की एक नज़म है कि ਕੀ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ,
हाँ जी,
ਹੋ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਇਸ਼ਕ ਸਮੁੰਦਰ ਤਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਸੁੱਖ ਲਈ ਦੁੱਖ ਵੀ ਜਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਹੱਕ ਦੀ ਖਾਤਰ ਲੜਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਜੀਵਨ ਦੇ ਲਈ ਮਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ।
करना पैंदा है, बिल्कुल। हाँ वाकई लड़ना पैंदा है, बिल्कुल।
तो जीने के लिए अगर आपको मरना पड़ता है तो फिर इस तरह नहीं कि ओ आई सी के इजलास करके और लेकिन आज उसमें ईरान के सदर का खिताब जो है वो आप सुने, वो मैं समझता हूँ कि एक हक की आवाज़, एक बहादुर हुक्मरान की आवाज़ है।
हम्म। लेकिन जी जी। हाँ जी, बिल्कुल ऐसा।
जिस तरह उन्होंने अमेरिका का नाम लेके कहा है कि वो गुंडा है, उसने इस आलमी दुनिया के अमन को तबाह किया है और वो जिम्मेदार है, और ये जो खून है ये खून रायगा नहीं है, ये सब खून अपना रंग दिखाएगा।
हम्म हम्म।
तो मैं समझता हूँ कि ईरानी सदर का खिताब इस मुनाफ़क़त मुआशरे के अंदर एक झोंका है सच्चाई का और मैं उन्हें सलूट पेश करता हूँ।
बिल्कुल ठीक है। ठीक हो गया। बिल्कुल सही है, कुछ ना करने से बेहतर है कि चले सारे ममालिक जो है वो इकट्ठे हुए हैं तो हो सकता है इसका कोई इम्पैक्ट पड़े, लोगों को पता चले कि हाँ जी मुस्लिम ममालिक जो है वो इकट्ठे भी हुए। यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे नाज़रीन, ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो हम बात करेंगे कि number one one day international team तीसरी बार जो है वो बाहर हो चुकी है वर्ल्ड कप से। इसकी क्या रीजंस हैं, फ्लॉज क्या हैं, इश्यूज क्या हैं, क्या साइकोलॉजिकल प्रेशर है या फिर टेक्निकल इश्यूज हैं, सिलेक्शन के इश्यूज हैं। ब्रेक के बाद बात करेंगे इस पर। Welcome back Malik साहब। Number one one day international team तीसरी बार फिर से, अगर ये मुसलसल तीसरी बार जो है ग्रुप स्टेज पर ही मेगा इवेंट से बाहर हो गई है, क्या फ्लॉज हैं, रीजंस क्या हैं, आपस की इश्यूज हैं इनके?
अच्छा, टेक, टेक्निकली तो मैं समझता हूँ कि राना साहब मेरे से बहुत अच्छा क्रिकेट समझते हैं। मैं क्रिकेटर हूँ नहीं, ना उसकी बात सकूँ, मगर as a student of communication and body language और इस तरह से मैं दो जो, जो अपनी राय देना चाह रहा हूँ, मुझे ये लगा है कि हमारा जो कल्चरल इशू बन गया ना, जो पाकिस्तानी जो जो हमारा जो प्लेयर है वो शायद इंटरनेशनल प्रेशर में आ जाते हैं, कोई साइकोलॉजिकली मसला है।
हम्म। हाँ जी।
मैं आपको किस तरह समझाऊँ, इस तरह समझाऊँ कि देखें, इंडिया ने जो पाकिस्तान से मैच रखा था ना, वो उस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम था और उसकी उन्होंने ओपनिंग कर दी।
हाँ जी।
हालांकि ओपनिंग हमेशा जब वर्ल्ड कप शुरू तब तब करते, उन्होंने तब नहीं की।
हाँ जी।
अब आपके जब ग्यारह लड़के वहाँ इंडिया से खेलने गए तो एक लाख तीस हज़ार का स्टेडियम, अब कज़ाफ़ी स्टेडियम में तीस चालीस हज़ार से ज़्यादा नहीं, आपको उन्होंने साइकोलॉजिकली एक इम्पैक्ट डाला, देखिए हम कितने अमीर हो गए, कितना बड़ा हमारा स्टेडियम है।
हाँ जी। बिल्कुल।
फिर उन्होंने अमिताभ बच्चन, अपने तेंदुलकर जो उनके हीरो हैं, आइकॉन, उनके डांस म्यूज़िक ये वो इतना करके, ये मेरी राय है, मुझे लगा कि उन्होंने पूरा इस तरह का कल्चर बनाया कि पाकिस्तान को नफ्सियाती तौर पे छोटा साबित किया जाए।
हाँ जी, हाँ जी।
फिर उन्होंने किसी पाकिस्तान को वीज़ा नहीं दिया।
हम्म।
देखें ना, अगर मैं यहाँ बैठा हूँ तो मुझे पता कि आप मेरे मुल्क के लोग हैं, मेरी इनकरेज करेंगे।
हाँ जी। बिल्कुल ऐसे ही है, मोराल अप होता है आपका एक।
अच्छा, आपकी इंकरेजमेंट भी नहीं है। और आप सुन के हैरान रहेंगे, मैं वो मैच देख रहा था जब टॉस हुआ है ना, तो जब जब उसने कमेंटेटर ने बाबर से कहा ना कि would you like to talk something, एक तो उस बेचारे की इंग्लिश ही मेरी तरह, तो जो ही उसने ऐसे अभी शुरू ही बात ही की है ना, तो एक लाख तीस हज़ार लोगों ने किया, ओए शोर किया।
हम्म। श्योर।
तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हमें क्रिकेट में देखें, अपना बिलावल सॉरी बाबर दुनिया का नंबर वन प्लेयर है, जब पाकिस्तान गया था दुनिया की नंबर वन टीम थी।
हम्म। जी जी बिल्कुल ऐसा ही है।
मुझे लगा कि हमारी जो क्रिकेट, और दूसरा हम खुद बड़े समझदार लोग हैं, हम अपनी तबाही और बर्बादी के लिए बड़ी मेहनत करते हैं।
हम्म।
हमने एक साल में तीन हमने चेयरमैन बदल दिए कि किसी तरह हमारी टीम स्टेबल ना हो।
हाँ जी।
तो ना हमने उनकी मेंटल ट्रेनिंग की है, ना उनको टफनेस सिखाई है, ना साइकोलॉजिकल। ये वॉर है, ये साइकोलॉजिकल वॉर है। बाकी ये मेरा राना क्रिकेट को बेहतर मेरे से बोलते
राना साहब, साइकोलॉजिकल इशू तो इससे तो बिल्कुल इनकार नहीं किया जा सकता, ये तो है ही है, लेकिन वो हमारे हम अभी अब हमें टीम में वो हीरोज़ नहीं नज़र आते जिस पे हम डिपेंड कर रहे हैं। हाँ अच्छा ये आ गया है, अब ये टिकेगा, अब हम निकल जाएंगे, अब हम जीत जाएंगे। वाई, क्या इश्यूज क्या हैं, फ्लॉज क्या हैं?
देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि मैं इन तमाम तर फेलियर्स के बावजूद अपनी टीम के साथ खड़ा हूँ, ठीक है।
हम्म।
और मैं उन लड़कों को जिन्होंने इतने प्रेशर वाले उसमें बहरहाल वो रहे, और बाबर आज़म को मैं समझता हूँ कि वो अभी भी दुनिया का सबसे टॉप अजीम बल्लेबाज है और इसमें कोई दो राय नहीं है।
प्रेशर में, बिल्कुल बिल्कुल सही,
आप अब मैक्सवेल के दस छक्के देख लें और बाबर आज़म की एक कवर ड्राइव देख लें तो वो बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आतिफ असलम के दस गाने सुन लें और मेहदी हसन खान साहब की एक गज़ल सुन लें, ठीक है ना,
हम्म। हाँ जी, एक गाना। वैसे यहाँ पर मैं आपसे इख्तिलाफ करूँगी।
ठीक है। तो उसकी रीज़न ये कि आप फास्ट फूड दौर की पैदा है ना, आपको तो वो खिड़की पे जाके क्या कहते हैं वहाँ पे जाके जो लेखते हुए आगे निकल जाते हैं,
जी जी सही है। वॉक drive through.
Drive
Drive through, आप ड्राइव थ्रू नेशन है, आपको उस मज़े का नहीं पता जो जाके लक्ष्मी चौक में आर्डर दे के एक घंटा वेट करने के बाद खाने का ना है, ठीक है ना।
जी। नहीं, आतिफ असलम का नाम चेंज कर लें आप, मेहदी हसन साहब is a legend obviously.
नहीं, मेहदी हसन खान साहब की एक तान आतिफ असलम के सौ गाने जो है उस पर कुर्बान है।
No doubt, no doubt, no doubt.
अच्छा, अब आ जाए दो चीज़ें, एक इस बात को आप पॉलिटिकल भी ले सकती हैं कि अंपायर का एक गलत फैसला कौमों की ज़िंदगी में कितना बदतरीन साबित हो सकता है, ये बात आप पॉलिटिकली भी लें और क्रिकेट के तौर पे भी लें।
हाँ जी, हाँ जी, क्रिकेट में भी लें, बिल्कुल ठीक है।
जिस अंपायर ने साउथ अफ्रीका के ख़िलाफ़ आउट था और नहीं दिया, ठीक है, और उसके बाद आईसीसी को कहना पड़ा कि पाकिस्तान से ज़्यादती हुई, तो ज़्यादती बढ़ गई पांडे, पाकिस्तानी टीम तो गई ना एक अंपायर के गलत फैसले से।
हम्म, एग्जैक्टली, हाँ जी, गई, बिल्कुल।
इसी तरह कौमें तबाह हो जाती हैं, मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, इस इसी तरह कौमें तबाह हो जाती हैं अंपायर के गलत फैसलों से, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है।
इसके लिए कोई रूल्स नहीं है? जी जी।
दूसरी चीज़ आ जाए जिस पे मुझे अब शदीद मेरी रिजर्वेशन है मलिक साहब, वो है डीआरएस सिस्टम, ठीक है ना।
हम्म, जी जी, डकवर्थ।
मैं ये समझता हूँ कि इस technology के दौर में वो जो डीआरएस सिस्टम है उसमें बाकायदा छेड़खानी होती है।
हम्म।
मुझे अच्छी तरह याद है कि सईद अजमल की गेंद पे तेंदुलकर वर्ल्ड कप में इंडिया में आउट हो गया था और अंपायर ने not out दिया, फिर उसके बाद डीआरएस में भी वो not out हुआ, हालांकि गेंद जो थी विकटों में पूरी तरह लगी हुई थी, ठीक है, नहीं दिया।
हम्म। जी बिल्कुल। ठीक है।
Same happened in South Africa match. फिर अंपायरिंग का मेयार जो था वो इंतहाई पस्त रहा इस टूर्नामेंट के अंदर।
हम्म। ठीक है।
इंडिया के खिलाफ बहुत सारे फैसले नहीं दिए गए, यानी यहाँ तक हुआ कि एक अंपायर इतना अंधा हो गया कि चूंकि विराट कोहली की सेंचुरी होनी थी और बॉल नो वो हो गया, वाइड बॉल हो गया, अगर वो वाइड बॉल देता तो मैच खत्म हो गया था, इंडिया जीत जाता, उन्हें वाइड बॉल नहीं दिया।
ठीक है। हम्म। वाइट बॉल हो गई।
आईसीसी उस पर खामोश है, क्यों इतना बड़ा जुर्म? इंडिया ऐसा लग रहा है कि सारा कुछ स्टेज इसलिए किया जा रहा है कि ये इंडिया जीत जाए, ठीक है।
हम्म।
और जिस तरह की ये डीआरएस सिस्टम में बेईमानियां हो रही हैं, दो नंबरियां हो रही हैं, पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे फैसले गलत दिए गए इस टूर्नामेंट के अंदर, ठीक है, और इंडिया के हक में बहुत सारे फैसले सही दिए गए, जो गलत थे वो सही करके दिए गए।
हाँ जी। सही। इसकी रीज़न क्या लग रही है आपको?
मुझे ऐसा लगता है कि इंडिया ने वर्ल्ड कप को हाईजैक कर लिया है, वर्ल्ड कप इंतजामिया को आईसीसी उनके घर की गुलाम बन के रह गई है।
ओके। हम्म।
इंटरनेशनल खिलाड़ी उनके खिलाफ ज़्यादा इसलिए नहीं करते कि उन्होंने जाके फिर आईपीएल खेलना है, जो दुनिया की महंगी तरीन लीग है।
आईपीएल खेलना है, बिल्कुल सही।
तो मैं अब आ जाए पाकिस्तान की तरफ, आप, आपके प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है।
हाँ जी।
देखें, बात यह है कि जो मलिक कह रहे हैं ना कि जब बाबर आजम ने वो बोले तो उन्होंने वो हूट किया, इससे उनके घटियापन का और छोटेपन का मुजाहरा हुआ।
हाँ जी। इससे पहले उनकी हज़ार इस तरह की मिसालें हैं।
नहीं, हम अपने मेज़बानों को, यही टीम इंडिया जब आई थी तो ये जब वापस गई थी तो उन्होंने कहा था इतनी इज्जत तो हमें इंडिया में नहीं मिली जितनी पाकिस्तान ने दी है।
जी जी। पाकिस्तान आए थे। अपने अपने मुल्क में नहीं मिलती, इसमें कोई शक नहीं जनाब, बिल्कुल।
ये ज़र्फ ज़र्फ की बात होती है, ठीक है, कि आप किस ज़र्फ का मुजाहरा करते हैं। और आखिरी जुमला ये कि ये प्रेशर जो होते हैं, ठीक है, इसी में इमरान खान भी सीरीज़ जीत के आया था इंडिया से, और इसी में मियाँ दाद ने भी जीता, वसीम अकरम भी इसी अपनी कप्तानी में इन्हीं ग्राउंडों में इतने ही क्राउड में जीता हुआ था।
हम्म। हाँ जी। हाँ जी। इसी में परफॉर्म करना होता है, बिल्कुल। मतलब बात वही है ना कि वो वाले प्लेयर अब हमें नहीं मिलते ना।
तो खिलाड़ी में और लेजेंड्स में बहरहाल फ़र्क होता है।
फ़र्क तो होता है, बिल्कुल सही है। चलें फिर भी हमारी जो दुआएं हैं वो हमारी टीम के साथ हैं कि चलें नेक्स्ट टाइम इससे भी अच्छा खेलें। अब नेक्स्ट जो है वर्ल्ड कप पता नहीं वो कहाँ पर होता है, तो अगर इंडिया में नहीं होता तो शायद हम जीत जाएंगे। बहुत शुक्रिया इसार राना साहब आपका भी, ताहिर मलिक साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आज के प्रोग्राम से इतना ही, अपनी होस्ट सुमैरा मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए, ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।